Subscribe to my channel and press the bell icon. Hello friends, how are you? आप लोग कैसे? सब ठीक ठाक, सब बढ़िया। आपका दोस्त सोमेन घोष फिर प्रेजेंट हो गया। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस पतंग उड़ाने वाले हैं और ये जो पतंग है ये हमने ख़रीदी है, सिर्फ 10 रुपये में ख़रीदी थी। ये जो है क्लब वाले जो लड़ाते हैं और क्लब वालों की पतंग है और ये छोटे छोटे बच्चे जो हैं सेल कर देते हैं 10-10 रुपये में। ये वो पतंग है और ये वाली जो पतंग है ये काफ़ी महंगी पतंग है और जब मैंने लिया था ये पतंग तब 18 रुपये का था, अभी पता नहीं है और अभी काफ़ी रेट हो गया होगा फ्रेंड्स, एग्जैक्टली इसका रेट का पता नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा खासा रेट होगा इसका। तो फ्रेंड्स, आज हवा की स्पीड काफ़ी अच्छी खासी है, तो हम लोग ये जो लूटी हुई पतंग है ना इसको उड़ाते हैं क्योंकि काफ़ी महंगाई है। ये 10 रुपये वाली पतंग उड़ाते हैं और उड़ा करके इससे पेच वेच लड़ा करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो लेकिन उड़ाने से पहले फ्रेंड्स इसकी थोड़ी सी ट्रायल होनी चाहिए, इसको खींच करके देख लें इसके चक्कर वगैरह ठीक है कि नहीं है, इसमें जो कन्ना बंधा हुआ है वो ठीक बंधा हुआ है कि नहीं, ये सब चेक कर लें। चेक करके फिर इसको manjha से बांध करके उड़ाएंगे। फ्रेंड्स, इस पतंग में जो टेप लगा हुआ था ये ब्लैक वाला टेप सारा के सारा पहले से ही लगा हुआ था, लेकिन ये जो आप ट्रांसपेरेंट टेप देख रहे हैं ये सारा के सारा मैंने लगाया है, ये बाद में लगाया है। ये देखिए, ये ट्रांसपेरेंट टेप, ये वाला ट्रांसपेरेंट टेप, ये सारा मैंने लगाया है, लेकिन इसमें जो ब्लैक टेप देख रहे हैं ये पहले से ही लगा हुआ था। और इधर भी जो टेप आप देख रहे हैं ये भी जो है मैंने लगाया है, ये जो है क्लब वालों ने नहीं लगाया है, क्योंकि आज हवा की स्पीड काफ़ी है तो इस तरह से पीछे से भी टेप लगाने की ज़रूरत पड़ती है। और जिस दिन पतंग ये उड़ी होगी उस दिन शायद हवा की स्पीड इतनी नहीं थी, इस वजह से क्लब वालों ने इस पर टेप नहीं लगाया। और चलिए अब हम इसको उड़ाते हैं और उड़ा करके देखते हैं कि उड़ने में कैसा है। जा रहा है, फटाफट जा रहा है। हवा की स्पीड बहुत अच्छी है फ्रेंड्स आज, चाहे आप खींच के लड़ाइए, चाहे फंसा के लड़ाइए, यानी चाहे ढील से लड़ाइए, चाहे आप खींच के लड़ाइए। अभी मैं इसको थोड़ा सा और दूर निकाल करके फिर खींच के देखूंगा और देखता हूं कैसा है। हाँ फ्रेंड्स, अब मैंने काफ़ी दूर इसको निकाल दिया, थोड़ा सा और निकाल देता हूं, फिर उसके बाद मैं खींचता हूं इसको फटाफट। ठीक है फ्रेंड्स, एक बार नीचे ले आकर के ऊपर खींचता हूँ। पतंग में से आवाज़ भी आ रही है, पतंग अच्छी है, मज़ा आएगा लड़ा करके।
फ्रेंड्स पतंग लल्लन टॉप है, बहुत बढ़िया पतंग है फ्रेंड्स। तो चलिए इसमें manjha लगाते हैं और manjha मैं लगाऊंगा ये वाला। फ्रेंड्स अभी हमने जो 2-3 दिन पहले एक पतंग लपेट करके लाया था जो क्लब kitefighting ग्राउंड से कट करके आई थी और यहाँ पे आके पेड़ में अटक गई थी, अपने आप ही उड़ रही थी, तो उसको हम लोगों ने उतारा था। और इसी मांझे को जो है हम लोग लगाएंगे इस पतंग में और लड़ाते हैं पेच। अब फ्रेंड्स अब हम लोग इस पतंग को उड़ा रहे हैं और इसको उड़ा करके और काफ़ी दूर पेच लड़ेगा। इसमें manjha काफ़ी है और ठीक है manjha, इसमें अच्छा खासा manjha है। और ये manjha ख़रीदा हुआ नहीं है, ये भी एक पतंग के साथ आया था और ये क्लब वालों का ही manjha है, तो इसलिए manjha अच्छा है, क्योंकि क्लब वालों के पास manjha, पतंग, सद्दी, चरखी सब कुछ अच्छा होता है, सब बढ़िया होता है, बहुत बढ़िया होता है। पतंग भी बहुत बढ़िया है, मज़ा आएगा इसको लड़ा करके। देखता हूँ कितने पेच काटता है, कि बगैर खाता खोले ही आउट होता है, यानी 0 रन पे आउट होता है कि 100 मारता है। अब तो ये बाद में ही पता चलेगा। इसमें काफ़ी सारा फैक्टर होता है, अच्छा पेच लड़ाने से लेके अच्छा manjha, अच्छा पतंग, आपकी किस्मत भी अच्छी होनी चाहिए, बहुत सारा फैक्टर होता है। फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं कि काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर्स बोलते हैं अंकल डबल का पेच लड़ा करके दिखाओ, गद्दा मार करके दिखाओ, टेपर गद्दा मार करके दिखाओ। फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं कि पतंग kitefighting जो होते हैं हमेशा सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, तो जैसा आप चाहोगे वैसा पेच नहीं लड़ सकता कभी भी, क्योंकि आपका ओपोनेंट क्या करना चाह रहा है उसी के हिसाब से आपको अपना मूड बनाना होता है और उसी हिसाब से ही आपको पेच लड़ाना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं कैमरामैन को बोलूँगा वो DSLR camera निकाले और उससे दिखाए, क्योंकि ऑर्डिनरी कैमरे से वीडियो अच्छी नहीं बन पाती है। फ्रेंड्स देखिए ये जो है रेड कलर का एक पतंग आ गया लड़ने के लिए और मेरी पतंग आसमान में एकदम खड़ी है। हमारे इधर के चील बड़े बदमाश है फ्रेंड्स, आपको बता दूं। नीचे से लड़ाएगा वो, ला रहा बड़ी तेजी के साथ, आजा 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 आजा, वापस भागा फिर आ रहा है और मेरे को मिला मोह को, ओ मारा बैंग, उछल करके गया फ्रेंड्स एकदम। वो देखिए कैसे जा रहा है एकदम झूमता हुआ, ऐसे गिर रहा है बिल्कुल एकदम चपटा होकर के गिर रहा है वो पेड़ों के बीच में से, सीधा हुआ ही नहीं उसका पता है, ऐसा लगा जैसे उसके नाक पे पंच लगी है। कितना बढ़िया गया रॉकेट की तरफ फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स अभी जो पेच लड़ा इसको मैं आपको डमी से समझाता हूँ और बहुत आसान पेच था, इसमें ज़्यादा मेरे को कुछ दिक्कतें नहीं आई। बस इसमें थोड़ा सा पावर लगाया। उसने सोचा कि शायद मैं ऊपर रख करके ढील दूंगा तो वो खींच करके ले जाएगा। मैंने ढील वील का चक्कर नहीं रखा, मैंने मारा टेपर गद्दा और क्या हुआ कि वो नीचे से आया और एक दो बार उसने क्या किया, अपनी पतंग हटाई भी, मैंने ज़बरदस्ती उसके ऊपर रखा। फ्रेंड्स उसकी पतंग थोड़ी सी जबकि अंदर की भी थी, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने काट दिया। वो इस तरह से नीचे आया और नीचे आकर के जब उसने ऐसे चक्कर दे करके पतंग अपनी आसमान की तरफ खींचा तो मेरे पतंग का जो मुंह बहुत ही अच्छा बना हुआ था, मैं स्पीड से गया और इस जगह आकर के रुका। तो मेरे ओपोनेंट को लगा कि ये शायद ढील का पेच लड़ाएगा, फंसाएगा, हवा तेज है। लेकिन मैं फ्रेंड्स इस जगह रुकने के बाद भी नहीं रुका, मैं पूरी की पूरी जो है पूरी की पूरी ऐसे खींचता हुआ टेपर गद्दा एकदम नीचे तक मारा। उसकी पतंग जो है ऐसे उछल करके गई और उछल करके कटने के बाद जो है उसकी पतंग वापस सीधी हुई नहीं, इसी एंगल पे सीधा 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 नीचे जाके गिर गया। ये पेच था फ्रेंड्स। फ्रेंड्स देखिए फिर से पेच लड़ने जा रहा है और एक पटियल पतंग आई है, ग्रीन एंड ऑरेंज कलर की, बहुत प्यारी सी पतंग लग रही है मेरे को तो। ये देखिए फ्रेंड्स जो पतंग डाउन हो रही है फ्रेंड्स ये मेरी है और ओपोनेंट की पतंग उधर है। लाइट कलर होने की वजह से फ्रेंड्स पतंग आंखों में चमक मार रही है उसकी। मेरे को नीचे से लड़ाने दे दे भाई, नहीं वो खुद नीचे से लाएगा फ्रेंड्स, लाओ कोई बात नहीं। फ्रेंड्स ये पेच फंस गया है, वो काट दी फ्रेंड्स। देखिए जैसे ही मेरी पतंग का मुड्डा ऊपर आसमान की तरफ हुआ वो कट गई और वो देखिए जा रही है झूमती हुई। ये पेच काफ़ी दूर था फ्रेंड्स, ये ऑलमोस्ट 500 मीटर पे पेच था। पिछला वाला पेच जो था वो उसका रेंज कम था, वो 350-400 मीटर पे था, लेकिन ये 500 ऑलमोस्ट 500 मीटर था पेच ये। फ्रेंड्स अभी जो पेच लड़ा है इस पेच को भी मैं डमी से समझाता हूँ और ये पेच किस तरह से लड़ा अभी आपको मैं बताता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए जैसे मेरा ये पतंग है, ये तिरंगल पतंग मेरा है, मेरे ओपोनेंट का ये है। फ्रेंड्स वो नीचे से घुस करके आया, जैसे उसने अपना मुंह इस तरह से बनाया और मैं उसके ऊपर से गया लड़ाने के लिए। तो फ्रेंड्स क्या हुआ कि उसने अपनी पतंग को ऐसे मुड्डा जब उसका टेपर हुआ उसने ऐसा करके खड़ा खींचा और मैं इस तरह से बाहर निकला और बाहर निकलने के बाद पेच फंसा। मेरी पतंग आसमान की तरफ मैं उठाने लगा उसको, ताकि मेरी पतंग का जो है डोर ऊपर जा कर के टाइट हो, और टाइट होने के बाद फिर मैंने चक्कर देना था। लेकिन फ्रेंड्स ऊपर उठाते ही क्या हुआ कि उसकी पतंग कट गई। अभी मैंने चक्कर भी ठीक से नहीं दिया था, उससे पहले ही उसकी पतंग कट गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसकी पतंग हल्की थी, इस करके फ्रेंड्स मेरे ऊपर पूरा के पूरा आसमान में उठना चाहिए था पतंग मेरा, लेकिन उससे पहले ही उसका पतंग कट गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि उसकी पतंग हल्की थी और उसकी पतंग ना बड़ी अजीब सी कलर की थी, ऑरेंज एंड लाइट ब्लू की, लाइट ग्रीन कलर की थी। काफ़ी दूर पे लड़ाई है, ऑलमोस्ट 450-500 मीटर पे लड़ा, तो इसलिए मेरे को उसका कलर भी नहीं समझ में आ रहा था और उसकी पतंग की कलर जो है आंखों में चमक मार रही थी। तो फ्रेंड्स ये भी पेज जो है कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आके आप बताना ज़रूर। फ्रेंड्स देखिए फिर से पेच लड़ने जा रहा है, ये काफ़ी अंदर घुस करके आ गया और इस खींचा इसने, काटा फ्रेंड्स इसको, एकदम से लड़खड़ा गया और वो आगे वाली पतंग इसको लपेटने लग रहा है। एक पतंग आगे देखिए, वो देखिए एक पतंग आगे भी है, उसको लपेट रहा है। वो देखिए फटाफट कैसे लपेटने के लिए आ गया, फ्री का माल, हो सकता है उसकी भी चली जाए। <laughs> फ्रेंड्स इस अगर वो लपेट लेगा ना तो मैं मौका देख के उसकी भी काट दूंगा। वो देखिए लपेट रहा है, फटाफट लपेट रहा है उसको। अगर वो लपेटेगा ना फ्रेंड, अगर उसकी लपेट जाएगी तो मैं उसको भी काट दूंगा। कोशिश तो कर रहा है लपेटने की, पता नहीं शायद लपेट पाया नहीं लपेट पाया। हाँ लपेट रहा है, अभी भी लपेट रहा है फ्रेंड्स, नहीं लपेट पाया, निकल गई। अरे सबकी बस की बात नहीं होती, लपेटना इतना आसान नहीं होता है। फ्रेंड्स अब मैं उस पतंग से लड़ाऊंगा जो मेरी पतंग को लपेट रहा था, अब उससे लड़ाऊंगा। फ्रेंड्स अब मैं उस पतंग से लड़ाऊंगा जो जिस पतंग को मैंने काटी थी, लपेट रहा था ना। मेरे को थोड़ा सा वो दे रहा है कि आओ मेरे से लड़ाओ, मेरी काट के दिखाओ, तो चलो कोशिश करता हूँ। अब देखिए लड़ाता है कि नहीं लड़ाता है, बचा रहा है। <laughs> ओहो हो, अरे वाह रे, बड़ा तेज खींचता है भाई, ये तो कोई खींच मास्टर लग रहा है। इसको झप मारने की कोशिश करता हूँ एक, देखता हूँ झप पड़ता है कि नहीं।
ओ हो हो, ये क्या हुआ? ओ मेरी कट गई फ्रेंड्स, मेरी कट गई। ओ तरीकी यार, ये बड़ा गड़बड़ हो गया। वो देखिए मेरी कट के जा रही है, झूमती हुई बलखाती हुई लहराती हुई जा रही है फ्रेंड्स, मेरी कट गई उस पतंग से। फ्रेंड्स अभी आपने देखा, एक्चुअली मैं उसको झप मारना चाह रहा था, लेकिन वो सामने पेड़ होने की वजह से ना मेरा निशाना चूक गया और झप पड़ा नहीं उसको और पेच फंस गया फ्रेंड्स। और पेच फंसने की वजह से क्या हुआ कि वो मेरे आगे से उड़ा रहा है और उसको एडवांटेज था और उसने 2-3 भीतर का चक्कर दिया, मेरी पतंग उछल करके निकल गई, कट गई मेरी पतंग फ्रेंड्स। अभी मैं फिर दूसरी पतंग उड़ाऊंगा और लड़ा करके आप लोगों को दिखाता हूँ। फ्रेंड्स अभी लगातार दो पेच इकट्ठे लड़ गए और उन दोनों पेचों के बारे में मैं आपको समझाता हूँ। जो पहला पेच मैंने पतंग काटा जो किसी क्लब काइट फाइटर का था, तो उसका पेच जो मैंने काटा तो फ्रेंड्स उसमें क्या हुआ कि वो उसने ऊपर से उड़ाया, मैंने नीचे से उड़ाया, वो राइट हैंड साइड से उड़ा रहा था और मैं लेफ्ट हैंड साइड से उड़ा रहा था। वो आया और उसने क्या किया, बहुत तेज़ गद्दा मारा और गद्दा मार करके क्या हुआ कि उसने पूरा गद्दा नहीं मारा, उसने भीतर का चक्कर दिया। भीतर मैंने भी खींचा और उसको लगा कि मैं पूरा खींचूंगा, लेकिन मैं पूरा ना खींच करके क्या किया, मैंने आसमान की तरफ जो जहाँ पे जैसे मेरा डोर मिला ना वहाँ पे मैंने जोर जो थपकी मारी और उसकी पतंग उसी पे ही उछल करके कट के चली गई। और दूसरे वाले पेच में क्या हुआ, जिसमें मैं आगे लड़ा रहा था, तो उसमें हुआ ये कि मैंने सोचा कि मैं वो राइट हैंड साइड से नीचे से लड़ा रहा था और मैं लेफ्ट हैंड साइड से ऊपर से लड़ा रहा था। जब उसने नीचे से अपनी पतंग को आसमान में खींचा और मैंने सोचा कि मैं उसको झप मार करके पेच काटूंगा, तो झप होता ही ये है कि आप तेज़ी से जाएंगे और जैसे डोर के पास पहुंचता है तो उसमें आपको ना डोर मारना होता है और तेज़ी से डोर छोड़ना होता है, बिल्कुल एकदम जैसे नज़दीक पेच होने वाला होता है ना तो उसमें डोर छोड़ना होता है, उसको हम लोग झप मारना कहते हैं। तो उसमें पतंग आपकी इस तरह से स्लिप करके जाती है, इस तरह से डोर के ऊपर स्लिप करके जाती है। तो लेकिन फ्रेंड्स हुआ ये कि सामने पेड़ था और मेरे को ठीक से अंदाज़ा मिला नहीं और मैंने गलत झप मार दिया, तो गलत झप उसका ये पड़ गया, ये भीतर की तरफ पड़ गया। उसने अपनी पतंग आसमान में टांग ली और चक्कर दिया, और चक्कर देते उसी टाइम ही मेरे को पता लग गया था फ्रेंड्स मेरी पतंग खतरे में आ गई और कट गई। फ्रेंड्स इस तरह से मेरी पतंग कटी वो वाली। फ्रेंड्स अब हम लोग जो है इस वाली पतंग को उड़ाएंगे और इसमें लगाएंगे चौबारा manjha. ये इलाहाबाद का manjha है, बहुत अच्छा manjha है और ये पतंग है लखनऊ का। और अभी आप लोगों को हमने दिखाया था, तो मेरी वो वाली पतंग बहुत अच्छी थी, वो जो है पतंग कट गई। तो अब इसको उड़ा करके पेच लड़ाएंगे हम। तो चलिए इसको उड़ाते हैं।
कैमरामैन को बोलूँगा मैं इस पेच को भी DSLR कैमरे से दिखाए, क्योंकि ऑर्डिनरी कैमरे से जो है पेच अच्छा दिखता नहीं है। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने manjha सद्दी का गीट बांध दिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे फंदा लगा करके फिर रिवर्स करके इस तरह से बांधा जाता है। और मैंने manjha लगाया 300 मीटर के करीब और पेच लड़ेगा मेरा 400 से 500 मीटर पे, उससे भी आगे लड़ सकता है। देखता हूँ कितनी दूर पे लड़ता है। तो मैं कैमरामैन को बोलता हूँ फटाफट DSLR निकाले और बहुत सारी आसमान में पतंग लड़ रही है उसको दिखाए। मैं ऊपर से लड़ाऊँगा फ्रेंड्स, वो नीचे से लड़ाएगा और अंदाज़ा कुछ भी नहीं मिल रहा है। अरे फिर कट गई फ्रेंड्स मेरी, सेकेंड टाइम फिर कट गई। अच्छा लड़ा रहा है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स जो मेरा भी पेच कटा, जो तोक पतंग कट गया, तो फ्रेंड्स वो पतंग बहुत ही अच्छा था, बहुत अच्छे कारीगर का बना हुआ पतंग था, manjha भी अच्छा लगा हुआ था, लेकिन वो पेच मेरे गलती से कटा। उस पेच में हुआ क्या, ओपोनेंट नीचे से आया और मैंने अपनी पतंग डाउन करी, मेरा बहुत अच्छा मुड्डा बन गया, मैंने खींचा और उसने क्या किया, ऐसे पहले उसने बाहर खींचा, लेकिन लास्ट मोमेंट में क्या किया, उसने पतंग का मुड्डा चेंज किया और उसने पतंग का मुड्डा ये भीतर की तरफ कर दिया और मैं खींचता ही चला गया, बहुत तेज़ी के साथ खींचता चला गया। और मेरा क्या हुआ कि भीतर के मुड्डे होने की वजह से पतंग कट गया। उसके पतंग का मुड्डा ये था और इस मुड्डे पे मैं तेज़ी से खींचता चला गया, तो फ्रेंड्स मेरा ही पतंग जो है रगड़ लग करके कट गया। फ्रेंड्स अब हम लोग इस वाली पतंग को उड़ाने जा रहे हैं और ये होममेड काइट है, इसको हमने घर पे ही बनाया था। ये देखिए ये इस तरह का है और ये शुद्ध देसी पतंग है और घर पे बनी थी फ्रेंड्स। और ये सबसे ज़्यादा सस्ता, सुंदर और टिकाऊ। यहाँ पे देखिए मेरा मोहर लगा हुआ है, सोमेन घोष। ये देखिए मैंने अपने हाथ से बनाई थी इस पतंग को और बनाते हुए इसकी वीडियो भी दिखाया था आप लोगों को। तो चलिए इसको उड़ाते हैं और इसी को उड़ा करके लड़ा देते हैं। दो पेच लगातार कट गया, पहले तो काट रहा था फिर कटने लग गया। फ्रेंड्स ये पतंग भी बहुत अच्छी है फ्रेंड्स, मस्त पतंग है। इससे मैंने काफ़ी सारी पेच काटी हुई है। आज फिर जा रहा है ये अपना कुर्बानी देने जा रहा है <laughs> या लोगों की मरम्मत करने जा रहा है। ये तो आज पिटाई करेगा या तो कटेगा, दो में से कुछ होगा।
फ्रेंड्स देखिए ये पतंग जो डाउन हो रही है मेरी पतंग है और ओपोनेंट की पतंग जो है वो राइट हैंड साइड से उड़ रही है। वो खड़ा ही पेच लड़ाना चाह रहा है क्योंकि उसने दो पेच काट लिया ना, मेरे को तो मज़ा आ गया उसको। फ्रेंड्स पेच फंस गया है, उसने भीतर का मुड्डा उठा लिया तेज़ी के साथ। मेरी भी पतंग ऊपर उठ रही है। मिला मेरे को मौका डबल का, काट दिया फ्रेंड्स। बहुत देर बाद एक डबल का मौका मिला, उसने बहुत अच्छा उठा लिया था, लेकिन इस बार मैं चूका नहीं। फ्रेंड्स अभी जो मैंने पेच काटा, जो होममेड काइट से पेच काटा फ्रेंड्स, वो पेच मैंने किस तरह से काटा वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। और उसमें हुआ ये कि अगेन जिस पे पतंग से फ्रेंड्स उसने मेरा पिछला पेच काटा था, जो तोक पेच काटा था, उसका पतंग वो टूट गया था, क्योंकि जब मेरी पतंग कट गई, मेरी पतंग कटने के 1-2 सेकंड बाद ही उसकी पतंग टूट गई थी। हालांकि वो हमने आपको वीडियो में दिखाया नहीं। फिर उसी प्लेयर ने फिर दोबारा फिर पतंग उड़ाया और इस बार उसने फिर नीचे से लड़ाया और फिर मैंने ऐसा करके खींचा बहुत तेज़ी के साथ, उसने फिर अगेन उसने अपना मुड्डा ऐसे करके भीतर की तरफ उठा दिया जैसे उसने पिछला पेच काटा था ना। लेकिन फ्रेंड्स इस बार मैं बहुत अलर्ट था, इतना बेवकूफ़ मैं नहीं हूँ। और क्या हुआ कि इस बार मैंने क्या किया, मैं तेज़ी से गया और तेज़ी से जा कर के क्या किया, मैंने पूरा खींचा नहीं, मैंने अपने मुड्डे को चेंज कर दिया। तो उसकी पतंग फ्रेंड्स आसमान में उड़ गई, मेरी पतंग ऐसे डबल का फंदा बना लिया। जैसे डबल का फंदा बनाया, जिस जगह मेरे को ढीला लगा मैंने वहीं पर उसकी पतंग खींच करके आसमान में काट दिया। ये फ्रेंड्स ये डबल का पेच था और आज का पहला डबल का पेच था। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने काटा उसको। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं अपनी पतंग उतार लूँगा। मैं कैमरामैन को बताता हूँ कि मेरी पतंग दिखा दे। अब मैं शाम हो गया है, पतंग उतार लूँगा। फ्रेंड्स मैं मेरी पतंग उतरने वाली हो रही है, बिल्कुल एकदम नज़दीक आ गई है। ये देखिए फ्रेंड्स मेरी पतंग उतर गई।
फ्रेंड्स, अभी भी 2-3 पेच लड़ सकता था, लेकिन हमने पतंग उतार ली। बहुत सारे मच्छर आ गए तो फ्रेंड्स इसलिए हमने पतंग उतार ली, क्योंकि खून ज़्यादा महंगा है, पतंग सस्ती है, तो इसलिए मैंने अपने खून की बचत करने के लिए पतंग को फटाफट उतार लिया और अब हम लोग यहाँ से भाग रहे हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में आकर के बताना, और बहुत जल्दी हम आपको अगले वीडियो के अंदर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय। और मेरे चैनल का नाम है Kite Flyer Somen Ghosh, ये मत भूल जाना। Thank you friend, thank you very much.